हेलो फ्रेंड्स, class 10th का आपका 15 फरवरी को आपका final exam हिंदी का है, तो उसी का हम आपका एकदम आपका Original paper जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम इसमें से आपका बहुत क्वेश्चन लड़ेगा। आपको इसमें टोटल हम 100 क्वेश्चन आपको बताएंगे, 100 क्वेश्चन आपको बताएंगे। आपको 100 क्वेश्चन में से मात्र 85 क्वेश्चन आपका बनाना होता है, ठीक। तो आपका प्रथम पाली का 50 क्वेश्चन और द्वितीय पाली का 50 क्वेश्चन लेके आ चुके हैं, ठीक। ये आपके हिंदी का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा, ये पूरा वीडियो को आप याद कर लीजिए जैसे भी आपको हो सके, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। यदि आपको एक बार में नहीं याद होगा तो वीडियो को 2 बार देख लीजिएगा, स्पीड बढ़ा के देख लीजिएगा, लेकिन ये पूरा वीडियो आपको याद हो जाना, ये पूरा जो क्वेश्चन है याद हो जाना चाहिए, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 से हम बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन है आपका कि बहादुर शीर्षक कहानी की निर्मला कौन थी? निर्मला कौन थी? तो निर्मला कौन थी? तो लेखक की पत्नी थी। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि यंग इंडिया, इंडिया पत्रिका का संपादन किसने किया था? तो महात्मा गांधी जी ने किए थे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सत्य के, सत्य के साथ मेरे प्रयोग किसकी रचना है? तो किसकी रचना है? तो महात्मा गांधी की रचना है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सुशीर बांधो में शाह की उपाधि प्राप्त है, शाह की उपाधि प्राप्त है शहनाई को। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मछली जैसी समानता दिखाई पड़ती है, दिखाई पड़ती है दीदी में। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बच्चे मछली को कहाँ डालकर बहुत बड़ी करना चाहते थे? बहुत बड़ी करना चाहते थे कुएं में डालकर। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अस-, लेखक अशोक वाजपेयी अविन्यो में कुल कितने दिन रहे? तो कुल कितने दिन रहे थे? 19 दिन रहे थे। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ल, ल मादा मोजेल द अविन्यो किसकी कृति है? तो ये पिकासो की कृति है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पंडित बिरजू महाराज अपना सबसे बड़ा जज किसे मानते थे? तो सबसे बड़ा जज अम्मा को मानते थे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा, पूरा क्वेश्चन को आप याद कर लीजिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गुरु नानक का जन्म हुआ था तो 1469 में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सवैया एवं छंद के सिद्ध कवि थे, तो आपका सही आंसर रसखान हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वीरेंद्र डंगवाल द्वारा रचित रचित कविता है, रचित कविता हमारी नींद, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बंगला भाषा के सर्वाधिक सम्मानित एवं चर्चित कवि कवियों में से एक हैं, कवियों में से एक कौन है? Jibanananda Das, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि श्रीनिवास जी का पूरा नाम था, पूरा नाम है, क्या पूरा नाम है? तो Masti Venkatesh Iyengar, option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लक्ष्मी का बड़ा बेटा है, लक्ष्मी का बड़ा बेटा अच्युत, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गुणनिधि, गुणनिधि कहाँ से लौटा था, लौटा है गुणनिधि? तो आपका कटक से लौटा है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि धरती कब तक घूमेगी किस भाषा से अनुदित कहानी है? तो आपका सही आंसर राजस्थानी है, ठीक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि क का उच्चारण स्थान है, क का उच्चारण स्थान कंठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि संज्ञा का भेद है, संज्ञा का भेद है, संज्ञा का भेद जातिवाचक हो जाएगा, ठीक, जातिवाचक संज्ञा होता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सर्वनाम है, सर्वनाम वह है, ठीक, संज्ञा के बदले आए तो सर्वनाम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राम नाम बिनु बिनर्थे बिरथे जगी जन्मा यह पंक्ति का है, किसका पंक्ति है ये? तो ये गुरु नानक जी का पंक्ति, ऑप्शन नंबर डी हो सी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि प्रेम ऐनी श्री राधिका कविता के रचनाकार है, कविता के रचनाकार कौन है? तो रसखान, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कवि करील के कुंजन किस पर अर्पण करने की अभिलाषा प्रकट करते हैं? तो आपका तेईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कृष्ण हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सुजान सागर विरह, विरह लीला रसकेली बल्ली किसकी किनकी रचना है, किनकी रचना है? तो धनानंद, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि धनानंद किस मुगल बादशाह के मुर मुसी मुरमुंशी थे? तो आपका पच्चीस का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Mohammad Shah Rangile, option number D हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि श्रम विभाजन एवं जाति प्रथा पाठ पाठ बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के किस भाषा का संपादित अंश है? तो आपका annihilation of caste, option number C हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत में बेरोजगारी का मुख्य कारण है, मुख्य कारण क्या है? तो जाति प्रथा है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सेन साहब की कार है, सेन साहब की कार साढ़े सात हज़ार की थी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? जन्म कहाँ हुआ था? तो आपका बदरघाट पटना में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मैक्स मूलर ने, मैक्स मूलर ने मेघदूत का अनुवाद किस भाषा में किया? किस भाषा में किया? तो इसका सही आंसर जर्मन भाषा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सभापति का स्त्रीलिंग रूप है, सभापति का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? सभानेत्री, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि किसके बिना, किसके बिना प्राणी को मुक्ति नहीं मिलती? प्राणी को मुक्ति नहीं मिलती तो गुरु ज्ञान के बिना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हिरोशिमा कहाँ है? हिरोशिमा कहाँ है? तो आपका जापान, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि तार सप्तक के लिए अज्ञेय ने कितने कवियों का चयन किया? कितने कवियों का चयन किया? सात कवियों का, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लेखक अभिमन्यु क्या साथ लेकर गए थे? क्या साथ लेकर गए थे? तो आपका पुस्तक, टाइपराइटर एवं टेप्स, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राष्ट्र कवि दिनकर जयंती मनाई जाती है, दिनकर जयंती कब मनाई जाती है? तो आपका तेईस सितंबर का, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पंत जी डॉट डॉट कवि हैं, पंत जी कैसे कवि थे? तो छायावादी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किस, किस काव्य, काव्य कृति के लिए सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन को भारतीय ज्ञानपीठ मिला? ठीक, तो आपका चिदम्बरा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निरोग उप, निह उपसर्ग, निह उपसर्ग के योग से बना शब्द है निह उपसर्ग, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? निःशुल्क, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, प्रेमघन के आदर्श थे, प्रेमघन के आदर्श थे तो भारतेंदु हरिश्चंद्र। ठीक, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लेखक सुजाता का जन्म हुआ था, कब जन्म हुआ था? 1935 में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वियोग के, वियोग में सच्चा प्रेमी जो वेदना सहता है उसके चित्त में जो विभिन्न तरंगे उठती है का चित्रण किया। किसने चित्रण किया था? धनानंद। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कुटिज, कुटज के रचनाकार हैं, कुटज के रचनाकार कौन है? तो Hazari Prasad Dwivedi. Option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बारहवीं सदी, बारहवीं सदी के केरल के शासकों के सिक्कों पर वीर केरलस्य जैसे शब्द डॉट डॉट लिपि में अंकित है। किस लिपि में अंकित है? देवनागरी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें मिले हैं, हमें मिले हैं तो दक्षिण भारत से। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किनकी कहानियों में मध्य, मध्य वर्ग विशेषकर निम्न मध्य वर्ग के जीवाणु, जीवाणुभवों और जिजीविषा का बेहद प्रभावशाली और अंतरंग चित्रण मिलता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अमरकांत। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हिंदी के सशक्त कथाकार अमरकांत का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बलिया में हुआ था। देख लीजिए, एक ही एक आप, आप बलिया है, बलिया उत्तर प्रदेश, नागरा उन्नीस सौ पच्चीस। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जारशाही शब्द, जारशाही कहाँ थी? जारशाही कहाँ थी? तो रूस में थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हिंदी में जीवनी साहित्य को क्या नया आयाम दिया? क्या नया आयाम दिया था? तो रामविलास शर्मा ने दिया था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ हुआ था? पंडित बिरजू महाराज का जन्म लखनऊ में हुआ था, Uttar Pradesh. Option number D हो जाएगा। तो यहाँ पे टोटल हम पचास क्वेश्चन फटाफट कर लिए, पचास क्वेश्चन अभी और आपका बाकी है। ठीक, चलिए तो पचास क्वेश्चन जल्दी से एकदम खत्म करते हैं इसको। सभी क्वेश्चन आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जिसके आर, आर पार देखा जा सके उसे क्या कहते हैं? तो उसे पारदर्शी कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए तो ज्येष्ठ, option number, option number D हो जाएगा ज्येष्ठ। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सीता का बड़ा लड़का है, सीता का बड़ा लड़का कौन था? तो कैलाश था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जीर्ण, जीर्ण जनपद किस कवि की रचना है? किस कवि की रचना है? तो प्रेमधन थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन की। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अनुमति शब्द का पर्यायवाची निम्न में कौन है? निम्न में कौन है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सहमति हो जाएगा। ठीक, चलिए इसका सहमति हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लक्ष्मी का घर किस नदी के किनारे, किस नदी के नीचे था? किस नदी के नीचे था? तो देवी नदी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रगम्पा किससे कर्ज मांगता था? रगम्पा किससे कर्ज मांगता था? मगम्मा से, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कवि किसका शानदार लबादा गिर जाने की बात करता है? कि, कि इसका? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भगवान प्रभु का। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बनला बनलता सेन शीर्षक कविता के कवि हैं, कविता के कवि कौन है? तो Jibanananda Das, option number B हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि परीक्षा शब्द किस वर्ग वर्ग से वर्ग में आता है? परीक्षा, इसका सही आंसर तत्सम हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि चित्तचोर में कौन सा समास है? चित्तचोर में तत्पुरुष समास है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गंगा यमुना में कौन सा कौन समास है? गंगा यमुना दोनों पद प्रधान है तो द्वंद्व समास हो जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। चिरायु में प्रयुक्त चिर जोड़ आयु यानी कि चिर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उपसर्ग आगे लगता है, प्रत्यय पीछे लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नमस्ते का सही संधि विच्छेद है। नमस्ते का सही संधि विच्छेद नमः जोड़ ते, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि शुद्ध वर्तनी का चयन करें। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है तो मृत्युंजय, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मृत्युंजय ये सही है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कवि के अनुसार इनकार करना करना न भूलने वालों वाले कौन हैं? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हट घर्मी लोग, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कुंवर नारायण द्वारा रचित कविता है। कुंवर नारायण द्वारा रचित कविता एक वृक्ष की हत्या हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार गज मलमल कौन विशेषण है? कौन विशेषण है? तो यहाँ पे हो जाएगा संख्यावाचक चार, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कवि पंत के अनुसार भारत माता है, भारत माता है तो ग्राम वासनी है, ग्राम में, गांव में वास करती है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि प्रेमघन के किस काव्य में ग्रामीण जीवन का यथार्थवादी चित्रण है? यथार्थवादी चित्रण है तो जीर्ण जनपद, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बहादुर के संबंध में क्या सही नहीं है? क्या सही नहीं है? चलिए देख लेते हैं।
चलिए तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वह लेखक के रिश्तेदार का पैसा चुरा लेता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रामविलास शर्मा के अनुसार भारत की राष्ट्रीय क्षमता का पूर्ण विकास किस व्यवस्था में संभव है? किस व्यवस्था में संभव है? तो इसका सही आंसर समाजवादी व्यवस्था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बिरजू महाराज को किस उम्र में संगीत ना, नाटक अकादमी अवार्ड मिला था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सत्ताईस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अभिनय के लेखक के लेखक ने कितने पद रचनाएं की? तो इसका सही आंसर कमेंट में बताइए, आपको पता है तो। तो चलिए इसको सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पंचम शब्द में संधि विच्छेद होगा। पंचम, पंच जोड़ म, ऑप्शन नंबर यही होगा, पंच जोड़ म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि फटा सुर न बिखसे लुंगिया का न, का क्या, क्या है, आज फटी तो कल सिल जाएगी, उपयुक्त कथन किसका है? उपयुक्त कथन किसका था? बिस्मिल्लाह खां, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? गुजरात पोरबंदर में हुआ था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गुरु नानक किसका, किसका विरोध करते हैं? किसका विरोध करते हैं? सेवेंटी एट का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सभी का विरोध करते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रसखान का रचनाकार रचनाकाल किसका राज्यकाल था? रसखान का जो रचनाकाल था किसका समय था? तो आपका जहांगीर का, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आचार्य शुक्ल ने किसके संबंध में कहा है कि प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धी और धीर पथिक तथा जवादान का ऐसा दावा रखने वाला ब्रज ब्रज भाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ? तो इसका सही answer Dhananand option number C हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अकेला दम मुहावरे का क्या अर्थ है? अकेला दम तो बिना किसी सहयोग के से। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि साफ साफ कहने वाला, साफ साफ कहने वाला कौन होता है? स्पष्टवादी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली, तो मिश्रित वाक्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अव्यय के कितने भेद हैं? अव्यय के कितने भेद हैं? तो पांच भेद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि महान का विलोम है, महान का विलोम क्या है? शूद्र है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि तुलनात्मक व्याकरण किसकी रचना है? तुलनात्मक व्याकरण काल्डवेल की रचना है, काल्डवेल, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लेखक के अनुसार नाखून की विविध आकृतियाँ कौन सी है? विविध आकृतियाँ उपयुक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि दारिश क्या है? दारिश सोने के सिक्के, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अंबेडकर ने किस किनको माननीय मानवीय अधिकार व सम्मान दिलाने की के लिए संघर्ष किया? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अछूतो स्त्रियों मजदूर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मोर शब्द है, मोर शब्द तत्सम है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पुत्र ने पिता ने पुत्र के प्रमाण का उत्तर डॉट डॉट में दिया, तो स्नेह स्नेहशील हो जाएगा, स्नेहाशील, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जो पहले कभी कब कभी नहीं न हुआ हो, जो पहले कभी न हुआ हो तो अभूतपूर्व हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आलोक का विपरीतार्थक शब्द है, तो इसका आलोक का विपरीतार्थक अंधकार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि देवालय शब्द का समास है, देवालय देवजोरालय, ठीक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि माँ बेटे सधते नहीं उससे, सधते नहीं उससे और उन्हें सीख लेने की अनवरत कोशिश में उसके आ जाते आंसू, प्रस्तुत पंक्तियाँ किस कविता में है? तो ये ये जो अक्षर ज्ञान में था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निचल का संधि विच्छेद है, निहजोर चल, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वेमन शब्द में समास है, वेमन शब्द में समास कर्मधारय, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सुनील दौड़ रहा है, इस वाक्य में उद्देश्य है, सुनील दौड़ रहा है, सुनी सु, सु, सुनील हो जाएगा उद्देश्य, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जो हर जगह पर्याप्त हो, हर जगह पर्याप्त हो सर्वव्यापी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका और लास्ट क्वेश्चन है कि बंधन शब्द का विलोम होगा, बंधन शब्द का विलोम मुक्ति हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो यहाँ पे टोटल हम सौ क्वेश्चन कर लिए हैं, ठीक। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसका सब्जेक्टिव पेपर ऑल सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सभी बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक है, वहाँ पे जाके वो वीडियो जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो पसंद है तो वीडियो का लाइक जरूर कर दीजिएगा। और इसके बाद एक और पेपर डालेंगे और वो, वो, वो भी वीडियो जरूर देख के जाएगा, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।